आपका voter ID card अगर गुम हो चुका है और उसका number भी आपको मालूम नहीं है तब भी आप एक simple condition से एक simple technique से आप आपका voter ID card जो का जो number है वो ढून भी सकते हैं और दूबारा दूसरी voter ID card के लिए apply भी कर सकते हैं तो इसके लिए आपको क्या क्या करना पड़ेगा और इसको करने क का सही तरी का क्या है यही हम सब इस वीडियो में देखने वाले हैं तो बने रहे हैं मैं इस वीडियो में शुरुआत से लिके अन तक तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा हाई मेरा नाम गनेशा वलकम टू मैं चैनल इंडिया डिजिटल बनेगा समाधान बस और आपको अप्लिकेशन है जो एलेक्शन ऑफ कमिशन ऑफ इंडिया का है जिसका नाम है वोटर हैं तो आपको क्या करना है यह आपको Mackie डाउनलोड करके इंस्टॉल करके लेना है और इसको जो भी पर्मिशन है आपको दे दिना है देने के बाद आपको इसको उपन करना है तो उपन करने के बाद देखो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा तो आपको क्या करना है सबसे पहले जो उपर वाला जो तो दे को किया करना वे सबसे करना है सबसे पहले आपका नाम ड़ना है दूसरा आपका जो भी ऐज करBox करना है बाद में आपको परफेक्ट ड़ना है इतना detail डालने के बाद जैसे आप search के उपर click करोगे तो search में click करने के बाद आपके सामने आपका पूरा information आ जाएगा तो आप देख सकते हैं कि उपर आपका जो number है वो भी आपको दिख रहा है और यहां पर आपका नाम अगरा सब दिख रहा है और दिखने के बाद आपको यह confirm करने के लिए आप जहां पर भी आप वोट डालने जाते हैं तो आपको आपको डाउनलोड करके रखना है जैसे आप डाउनलोड कर गए यहां पर रिसेट कहां पर सेव हुआ इसका information आपको मिल जाएगा तो आपको क्या करना है इसका शायद आपको चाहिए तो आप screenshot भी ले सकते हैं और screenshot मिलने के बाद दिखो आपको यहां पर आपको आपका जो voter ID का जो number है वह आपको मिल गया तो दिखो एक problem तो आपका solve हो गया मतलब अभी तक आपको आपका voter ID का number मालूम नहीं था तो अब आपको आपका voter ID का number मा उसी application में जाने के बाद अभी आपको क्या करना है यहां पर एक option आएगा तो यह दिखो यहां पर voter registration में जाना है और voter registration में जाने के बाद दिखो यह जो correction वाला जो form है number 8 का उसके उपर जाने के बाद यह आपको इसमें आपका जो भी है दिखो start में जाना है यहां पर आपक आपका रजिस्टर होने के बाद आपको आपको जितना भी information है कि जैसा क्यों हो गया आपका जो epic number है वो आपको डाल देना है और epic number डालने के बाद आपका आखिर में जाके आपको reason पूछेगा एक कि आपको क्यों replace करना है तो उसमें आपको लिखना है कि lost करके तो अगर मैं यह पूरा information डाल दोंगा तो यह video बहुत लंबा हो जाएगा और यह मतलब तो आपको क्या करना है तो आपको यहां पर जाके जीओ भी information है आपका भढ़े देना है भढ़ने के बाद आपको उसका एक number मिलेगा वो आपको number save करके रखना है और save करने के बाद उसका status check करना है जो application देता उसका reference number आपको यहां पर डालना है और track status के उपर click करना है तो click करने के बाद आपको आपका status है वो आपको दीख जाएगा और आपको apply करने के बाद 10 या 15 दिन के बाद आपको यहां पर मतलब उनका उनका आदमी आपको phone करने के बाद आपको confirmation देगा और confirmation देने के बाद आपको एक option select करना होता है जब भी आप नए voter card के लिए मतलब duplicate voter ID card के लिए जब apply करते हैं तो उसमें दो option आता है एक पोस्ट आता है और एक बाद मतलब उनका जो आजमी रहता है voter help का वो आपको contact करता तो आपको दोनों में से कौन सा भी option एक चूज कर सकते हैं और और चूज करने के बाद अगर आपने वाई पोस्ट किया तो वाई पोस्ट से आएगा लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप पोस्ट से नहीं उनका जो official partner जो आता है उनका जो आदमी आता है उनका office वाला आप उनका जो option है वो सिलेख किजिए क्योंकि वो अगर आपको देने के बाद आपको तुरंत ओरिजनल आपका जो वोटर है पीवीसी वाला वो आपको मिल जाएगा तो इस तरह से आप बहुत आसानी से आपका नंबर ढूने के बाद एक डूब्लिकेट वोटर आईडी कार्ड के लिए अपलाय कर सकते हो आपको यह मिल भी जाएग जाएगा